नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel VNKD study portal पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम लोग CTET के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए NCERT का सीरीज स्टार्ट किए हैं। देखिए, आज हम लोग क्लास सिक्स का जो इतिहास का बुक है, अध्याय पाँच आज हम लोग पढ़ेंगे। देखिए, चैप्टर का नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। यदि इससे पहले आप लोग चार अध्याय नहीं पढ़े हैं तो जाकर देख लीजिएगा, आप लोगों को सभी वीडियो चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं। चुनाव का दिन। देखिए, आप लोग को एक लड़का दिखाई दे रहा है, इसका नाम संकरन है। जब संकरन उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी वोट डालने जा रहे थे। दरअसल वे चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे। संकरन जानना चाहता था कि आखिर वे इतने उत्साहित क्यों थे। उसके नाना जी ने उसे जल्दी में समझाने की कोशिश की और कहा, आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। कुछ लोग शासक कैसे बने? लगभग पचास वर्षों से हम अपने शासकों का चुनाव मतदान के जरिए करते आ रहे हैं, लेकिन बहुत पहले लोग शासक वैसे बनते थे, यानी कि बिना मतदान किए। करीब तीन हजार साल पहले कुछ लोग बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित कर राजा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए। देखिए, NCERT का हर एक लाइन जो है CTET के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग एक एक लाइन को ध्यान से देखिए, सुनिए और पढ़िए। अश्वमेध यज्ञ एक ऐसा ही आयोजन था। देखिए, एग्जाम में अश्वमेध यज्ञ के बारे में पूछ सकता है, तो देखिए इसके बारे में क्या है अश्वमेध यज्ञ। इसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था। इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहां अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी। अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब यह होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज़्यादा शक्तिशाली था। तो देखिए, यही अश्वमेध यज्ञ के बारे में है। इसके बाद उन राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। यह यज्ञ विशिष्ट पुरोहितों द्वारा संपन्न किया जाता था। इसके लिए उन्हें उपहारों से सम्मानित किया जाता था। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए उपहार लाते थे। इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या बाघ की खाल के एक विशेष आसन पर बिठाया जाता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी उसका सहचर होता था। तो याद रखिएगा, युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी उसका सहचर होता था। यज्ञ के अवसर पर वह राजा की विजयों तथा अन्य गुणों का गान करता था। राजा के सगे संबंधी, खासकर उसकी रानियों तथा पुत्रों को भी कई छोटे छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था। विष अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे। उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था। तो पूछ लेगा कि किन्हें शामिल नहीं किया जाता था, तो देखिए जो वैश्य लोग थे उन्हें शामिल नहीं किया जाता क्योंकि पुरोहित जो लोग होते थे उन्हें शूद्र मानते थे। यहाँ पर हम लोग देखते हैं, देखिए वर्ण के बारे में लिखा है, देखिए एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बन सकता है, यह इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिए। उस समय चार सामाजिक वर्ग थे, याद रखिएगा उस समय चार सामाजिक वर्ग थे, एक ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य और चौथा शूद्र, यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। देखिए ब्राह्मणों का काम वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना था, जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था। क्षत्रियों का काम युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना था। वैश्यों का काम खेती, पशुपालन तथा व्यापार था। और देखिए शूद्रों का काम अन्य तीनों वर्गों की सेवा करना था। देखिए जो ब्राह्मण लोग थे उनका काम था वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना। जो क्षत्रिय लोग थे उनका काम था युद्ध करना, लोगों की रक्षा करना। वैश्यों का जो काम था वह खेती, पशुपालन तथा व्यापार करना था। और जबकि शूद्रों का जो काम था वह अन्य तीनों वर्गों की सेवा करना था। यहाँ पर देखिए, देखिए लिखा है कि चित्रित धूसर पात्र, इस तरह के पात्रों में ज़्यादातर थालियाँ और कटोरियाँ ही मिली हैं। ये पात्र बहुत ही पतली सतह के सुंदर और चिकने हैं। शायद इसका प्रयोग खास मौक़ों पर महत्वपूर्ण लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। देखिए इसे देख सकते हैं, इसी के बारे में लिखा गया है। अब देखिए हम लोग पढ़ेंगे जनपद के बारे में, फिर आगे हम लोग भी महाजनपद के बारे में पढ़ेंगे। देखिए जनपद, महायज्ञों को करने वाले राजा अब जन के राजा न होकर जनपदों के राजा माना माने जाने लगे। जनपद का शाब्दिक अर्थ जन के बसने की जगह होता है, याद रखिएगा। एग्जाम पूछ सकता है कि जनपद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो देखिए जन के बसने की जगह होता है। कुछ महत्वपूर्ण जनपद मानचित्र चार में दिखाए गए हैं, वही आगे हम लोग देखेंगे। पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की है। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर और एटा के पास अतरंजी खेड़ा इनमें प्रमुख हैं। याद रखिएगा यह जो जगह है एग्जाम में पूछ सकता है। तो देखिए कौन कौन है, तो दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर और एटा के पास अतरंजी खेड़ा इनमें प्रमुख है। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे और मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसलें उगाते थे।
लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। याद रखिएगा, रंग भी पूछ सकता है। तो जो मिट्टी के बर्तन बनाते थे वो कौन कौन से रंग के होते थे? तो देखिए, कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई है। ये आमतौर पर सरल रेखाओं तथा ज्यामितीय आकृतियों के रूप में है। देखिए, हम लोग जनपद के बारे में पढ़े, अब हम लोग महाजनपद के बारे में पढ़ेंगे। महाजनपद, देखिए करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। देखिए, जो जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए उन्हें ही महाजनपद कहा जाने लगा। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट या पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। तो देखिए, यह जो है महाजनपद है, कुछ महत्वपूर्ण जनपद, महाजनपद और नगर। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, अंग है, मगध है, वज्जी, वैशाली, कौशाम्बी, कोसल, देख सकते हैं आप लोग, यह महाजनपद दिया गया है। आगे हम लोग देखते हैं, ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे। इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोगों और उस क्षेत्र पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता होगा। इस तरह की विशाल दीवार बनाने के लिए व्यापक योजना की आवश्यकता होती थी और लाखों की संख्या में ईंटों तथा पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। हजारों स्त्री पुरुषों तथा बच्चों ने इसके लिए अथक परिश्रम किया होगा। इनके लिए संसाधनों की आवश्यकता पड़ती होगी। यहाँ पर देखते हैं हम लोग कौशाम्बी किले की दीवार। यह चित्र आधुनिक उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के पास मिली ईंट की दीवार पर अवशेष है। इसके एक भाग का निर्माण संभवतः 2500 साल पहले हुआ था। देखिए, यह कौशाम्बी का एक दीवार है। आगे देखते हैं हम लोग, अब राजा सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों के रूप में होता था। इन सिक्कों के बारे में भी हम लोग यहाँ पर लिखा कि अध्याय आठ में पढ़ेंगे। अब देखिए, हम लोग कर के बारे में जान लेते हैं। हम लोग जनपद पढ़े, महाजनपद पढ़े, फिर कर के बारे में देखते हैं। देखिए, महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें प्रचुर संसाधनों की आवश्यकता होती थी। इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपदों के राजा लोगों द्वारा समय समय पर लाए गए उपहारों पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे। जैसे देखिए, फसलों पर लगाए गए कर, कारीगरों के ऊपर लगाए गए कर, पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पाद के रूप में कर देना पड़ता था।
और देखिए व्यापारियों को सामान पर कर देना पड़ता था, आखेटकों तथा संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी होती थी। तो देख सकते हैं कर किस प्रकार वसूले जाते थे, किससे किससे। अब देखते हैं हम लोग कृषि में परिवर्तन। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हल के फाल अब लोहे के बनने लगे। देखिए पहले हल के जो फाल होते वो लकड़ी के बनते थे, तो जिससे कृषि में भी बाधा आती थी, यानी कि जो मिट्टी होती थी उसकी जुताई ठीक से नहीं हो पाती थी। लेकिन देखिए हल के फाल अब लोहे के बनने लगे। अब कठोर जमीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। इससे फसलों की उपज बढ़ गई। दूसरे लोगों ने धान के पौधों का रोपण शुरू किया, अर्थात खेती में, यानी देखिए लिखा है कि खेतों में बीज छिड़क कर धान उपजाने के बजाय धान की पौधे तैयार कर उनका रोपण शुरू किया गया। अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। अब देखिए यहाँ पर लिखा है कि सूक्ष्म निरीक्षण, पहला देखिए मगध के बारे में हम लोग देखते हैं। देखिए मगध एक बहुत ही शक्तिशाली महाजनपद था, इसके बारे में हम लोग अध्याय एक में पढ़ चुके हैं। देखिए लगभग 200 सालों के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। गंगा और सोन जैसी नदियां मगध से होकर बहती थी। याद रखिएगा एग्जाम में पूछ सकता है कि मगध की नदियों के किनारे बसा या उससे कौन कौन सी नदियां बहती थी, तो गंगा और सोन। देखिए ये यहाँ पर लिखा है कि यातायात, जल वितरण और जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। यानी देखिए यह बहुत ही धनधान्य शहर था, क्योंकि यहाँ पर यातायात, जल वितरण और जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सब साधन थे। देखिए मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर और उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लगाया जाता था। याद रखिएगा जो मगध था उस समय बहुत हाथी पाई जाती थी मगध के महाजनपद में, जंगल में बहुत हाथी थी। यही नहीं, जंगलों से घर, गाड़ियां तथा रथ बनाने के लिए लकड़ी मिलती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें हैं। मजबूत औजार और हथियार बनाने के लिए ये बहुत उपयोगी थे। मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक, याद रखिएगा, बिंबिसार तथा अजात शत्रु हुए। एग्जाम में पूछ लेगा कि मगध के जो शक्तिशाली शासक कौन कौन से हुए, तो देखिए एक तो बिंबिसार हुआ, दूसरा अजातशत्रु, यही मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक हुए। देखिए CTET के एग्जाम में कथन और निष्कर्ष वाले प्रश्न इसी लाइनों से पूछे जाते हैं, इसलिए इन सभी लाइनों को आप ध्यान से पढ़िए। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। महापद्मनंद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगीर, यानी देखिए जो आधुनिक राजगीर, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। याद रखिएगा जो मगध की राजधानी बनी रही कौन सी थी, तो बिहार में राजगीर है। बाद में पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया गया। तो देखिए पहले तो राजगीर को राजधानी बनाया गया, फिर बाद में जो है पाटलिपुत्र, यानी जिसका आज वर्तमान में पटना नाम है, उसको राजधानी बनाया गया।
तेईस सौ साल से भी पहले की बात है, मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। याद रखिएगा, पूछ लेगा कि सिकंदर कहाँ का शासक था, तो मेसिडोनिया का शासक था। पूरी तरह सफल न होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में ब्यास नदी के किनारे तक पहुंच गया। किस नदी के किनारे तक सिकंदर पहुंच गया? ब्यास नदी के किनारे। जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। देखिए, बहुत बार एग्जाम में पूछा है कि सिकंदर के सेना ने किस नदी को पार करने से इनकार कर दिया, तो ब्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया। वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल, रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी। अब देखिए, अगला जो महाजनपद है वह वज्ज है। पहला तो हम लोग महाजनपद जो था उस हम लोग मगध के बारे में पढ़े, अब हम लोग वज्ज के बारे में यहाँ पर देखते हैं। जैसा कि तुमने ऊपर पढ़ा, मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था। उसके नज़दीक ही वज्ज राज्य था जिसकी राजधानी वैशाली थी। याद रखिएगा, जो मगध था उसकी राजधानी स्टार्ट में कहाँ थी? राजगीर थी, फिर बाद में उसको पाटलिपुत्र किया गया। अब यहाँ पर देखिए, जो वज्ज है इसकी राजधानी कहाँ है? वैशाली थी, जो वर्तमान बिहार थी। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या संघ कहते थे। गढ़ या संघ में कई शासक होते थे और इसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस और वाद विवाद के जरिए तय करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्रियां, दास तथा कर्मकार इन सभा में हिस्सा नहीं ले सकते थे। तो याद रखिएगा, जो वज्ज में जो सभा होती थी उसमें स्त्रियां, दास तथा कर्मकार इन सभा में हिस्सा नहीं ले सकते थे। यहाँ पर हम लोग थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, वज्ज संघ का यह वर्णन दीर्घ निकाय से लिया गया। याद रखिएगा, वज्ज संघ का जो यह वर्णन है वह दीर्घ निकाय से लिया गया है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है। जैसे आप लोग अंगुत्तर निकाय के बारे में जानते हैं, उसी प्रकार यह दीर्घ निकाय है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इन्हें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। अजात शत्रु यानी कि अजात शत्रु और वज्ज संघ। अजात शत्रु वज्ज संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। उन्होंने अपने मंत्री वत्सकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्ज सभाएं नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं। जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है, उन्होंने कहा कि वज्जवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक, जैसे यहाँ पर देख देखिए वज्ज के बारे में लिखा है, जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे, आसपास में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे, बड़ों का सम्मान समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, वज्ज महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे, शहरों तथा गांवों में चैत्यों का रखरखाव करेंगे, विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने या न जाने यानी जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे।
अब आगे देखते हैं हम लोग, कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे, इसके बावजूद उनका राज अब से लगभग 1500 साल पहले तक चलता रहा। उसके बाद गुप्त शासकों ने गढ़ और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया। अब हम लोग इसके बारे में आगे अध्याय नौ में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग कुछ उपयोगी शब्द इसके बारे में जान लीजिएगा। राजा क्या होता है, सुमेध क्या होता है, वर्ण, जनपद, महाजनपद, किलेबंदी, सेना, कर, पदरोपण, कर अथवा संघ। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब यह चैप्टर जो है खत्म हो चुका है। तो दोस्तों यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। देखिए मैं कभी भी लाइक और शेयर या सब्सक्राइब के लिए नहीं कहता हूँ, यदि आप लोगों को अच्छा लगेगा तो ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं अगले अध्याय में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।